Bayaan छः। तेज सिंह को विजयगढ़ की तरफ़ विदा कर वीरेंद्र सिंह अपने महल में आए, मगर किसी काम में उनका दिल न लगता था। हरदम Chandrakanta की याद में सिर झुकाए बैठे रहना और जब कभी निराश हो तो Chandrakanta की तस्वीर अपने सामने रखकर बातें किया करना या पलंग पर बैठ मुँह ढांप खूब रोना। बस यही उनका काम था। अगर कोई पूछता तो बातें बना देते। वीरेंद्र सिंह के बाप सुरेंद्र सिंह को उनका सब हाल मालूम था, मगर क्या करते? कुछ बस नहीं चलता था, क्योंकि विजयगढ़ का राजा उनसे बहुत ज़बरदस्त था और हमेशा उन पर हुकूमत रखता था। वीरेंद्र सिंह ने तेज सिंह को विजयगढ़ जाती बार कहा था कि तुम आज ही लौट आना। रात बारह बजे तक वीरेंद्र सिंह ने तेज सिंह की राह देखी। जब वो न आए तो उनकी घबराहट और भी ज़्यादा हो गई। आखिर अपने को संभाला और मैसीर पर लेट दरवाजे की तरफ़ देखने लगे। सवेरा होने ही वाला था कि तेज सिंह पीठ पर गठरा लेके आ पहुँचे। पहरे वाले इस हालत में इनको देख हैरान थे, मगर खौफ से कुछ नहीं कह सकते थे। तेज सिंह ने विजेंद्र सिंह के कमरे में पहुंचकर देखा कि अभी तक वो जाग रहे हैं। वीरेंद्र सिंह तेज सिंह को देखते ही उठ खड़े हुए और बोले, क्यों भाई, क्या खबर लाए? तेज सिंह ने वहाँ सब हाल सुनाया। Chandrakanta की चिट्ठी हाथ पर रख दी। अहमद को गठरी खोल कर दे दिया और कहा, ये चिट्ठी है और ये सौगात है। वीरेंद्र सिंह बहुत खुश हुए। चिट्ठी को कई मर्तबा पढ़ा और आँखों से लगाया। फिर तेज सिंह से कहा, सुनो भाई, इस अहमद को ऐसी जगह रखो जहाँ किसी को मालूम न हो। अगर जयसिंह को खबर लगेगी तो फसाद बढ़ जाएगा। तेज सिंह ने कहा, इस बात को मैं पहले से ही सोच चुका हूँ। मैं इसको एक पहाड़ी खो में रखाता हूँ जिसको सिर्फ़ मैं ही जानता हूँ। ये कहकर तेज सिंह ने फिर अहमद की गठरी बांधी और एक प्यादे को भेजकर देवी सिंह नामे के एक अय्यार को बुलाया, जो तेज सिंह का शागिर्द, दिली दोस्त और रिश्ते में साला लगता था तथा अय्यारी के फन में भी तेज सिंह से कहीं तरह कम न था। जब देवी सिंह आ गए, तब तेज सिंह ने अहमद की गठरी अपनी पीठ पर ला दी और देवी सिंह से कहा, आओ आओ हमारे साथ चलो, तुमसे एक काम है। देवी सिंह ने कहा, गुरुजी, ये गठरी मुझे दो, मैं चलूँ। मेरे रहते ये काम आपको अच्छा नहीं लगता। आखिर देवी सिंह ने वो गठरी पीठ पर ला दी और तेज सिंह के पीछे चल पड़े। वो दोनों शहर के बाहर ही जंगल और पहाड़ियों में पेचीदे रास्तों में जाते जाते दो कोस के करीब पहुंचकर एक अंधेरी खो में घुसे। थोड़ी देर चलने के बाद कुछ रोशनी मिली। वहाँ जाकर तेज सिंह ठहर गए और देवी सिंह से बोला, गठरी खोल दो। देवी सिंह ने गठरी खोलकर कहा, गुरुजी, ये तो अजीब जगह है। अगर कोई आए भी तो यहाँ से जाना मुश्किल हो जाएगा।
तेज सिंह ने कहा, सुनो देवी सिंह, इस जगह को मेरे सिवाय कोई नहीं जानता। तुमको अपना दिली दोस्त समझकर ले आया हूँ। तुम्हें अभी बहुत कुछ काम करना होगा। देवी सिंह ने जवाब दिया, मैं आपका ताबेदार हूँ। तुम गुरु हो, क्योंकि अय्यारी तुम्ही ने मुझको सिखाई है। अगर मेरी जान की ज़रूरत पड़े तो मैं देने को तैयार हूँ। तेज सिंह बोले, सुनो, और जो बात मैं तुमसे कहता हूँ, उसका अच्छी तरह ख्याल रखो। ये सामने जो पत्थर का दरवाज़ा देखते हो, इसको खोलना सिवाय मेरे कोई भी नहीं जानता। या फिर मेरे उस्ताद जिन्होंने मुझको अय्यारी सिखाई, वो जानते हैं। वो तो अब नहीं रहे, मर गए। इस समय सिवाय मेरे कोई नहीं जानता, और मैं तुमको इसका खोलना बतलाए देता हूँ। जिस जिस को मैं पकड़ कर लाया करूँगा, इसी जगह लाकर कैद किया करूँगा, और कोई छुड़ा के भी ना ले जा सके। इसके अंदर कैद करने से कैदियों के हाथ पैर बांधने की ज़रूरत नहीं रहती। सिर्फ़ हिफाजत के लिए एक खुला सी बेड़ी उनके पैरों में बाँध देनी पड़ेगी, जिससे ये धीरे धीरे चल फिर सके। कैदियों के खाने पीने की भी फ़िक्र तुमको नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर एक छोटी सी कुदरती नहर है, जिसमें बराबर पानी रहता है। यहाँ मेवों में दरख्त भी बहुत है। इस अय्यार को इसी में कैद करते हैं। बाद इसके महाराज से ये बहाना करके कि आजकल मैं बीमार रहता हूँ। अगर एक महीने की छुट्टी मिले तो आबो हवा बदल आऊँ। महीने भर की छुट्टी ले लो। मैं कोशिश करके तुम्हें छुट्टी दिला दूँगा। तब तुम वेश बदल कर विजयगढ़ आओ और बराबर वहीं रहकर इधर उधर की खबर लिया करो। जो कुछ हाल हो मुझको कहा करो और जब मौका देखो तो बदमाशों को गिरफ़्तार करके इसी जगह उनको कैद भी कर दिया करो। और भी बहुत सी बातें देवसी को समझाने के बाद तेज सिंह दरवाज़ा खोलने चले। दरवाजे के ऊपर शेर का बड़ा सा चेहरा बना हुआ था, जिसके मुँह में हाथ बखूबी जा सकता था। तेज सिंह ने देवसी से कहा, इस चेहरे के मुँह में हाथ डालकर इसकी ज़ुबान बाहर खींचो। देवी सिंह ने वैसा ही किया और हाथ भर के करीब ज़ुबान खींच ली। उसके खींचते ही एक आवाज़ हुई और दरवाज़ा खुल गया। अहमद की गठरी लिए हुए दोनों अंदर गए। देवी सिंह ने देखा कि वो खूब खुलासा जगह, बल्कि कोस भर का साफ़ मैदान है। चारों तरफ़ ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ, जिस पर किसी तरह आदमी चढ़ नहीं सकता। बीच में एक छोटा सा झरना पानी का बह रहा है और बहुत से जंगली मेवों के दरख्तों में अजब सुहावनी जगह मालूम होती है। चारों तरफ़ पहाड़ियाँ, नीचे से ऊपर तरफ़ छोटे छोटे करजनी, घूमचे, बैर, मकोइये, चिरौजी वगैरह के घने दरख्तों और लताओं से भरी हुई है। बड़े बड़े पत्थर के ढोंके मस्त हाथी की तरह दिखाई दे रहे हैं। ऊपर से पानी गिर रहा है, जिसकी आवाज़ बहुत भली मालूम होती है। हवा चलने से पेड़ों की सरसराहट और पानी की आवाज़ तथा बीच में मोरों का शोर और भी दिल को खींच लेता है।
नीचे जो चश्मा पानी का पश्चिम से पूरब की तरफ़ घूमता हुआ बह रहा है, उसके दोनों तरफ़ जामुन के पेड़ लगे हुए हैं और पके जामुन उस चश्मे के पानी में गिर रहे हैं। पानी भी चश्मे का इतना साफ़ है कि ज़मीन दिखाई देती है। कहीं हाथ भर, कहीं कमर बराबर, कहीं उससे भी ज़्यादा होगा। पहाड़ों में कुदरती खो बने हैं, जिसके देखने से मालूम होता है कि मानो ईश्वर ने यहाँ खैलानियों के रहने के लिए कोठरियाँ बना दी है। चारों तरफ़ की पहाड़ियाँ ढलवा और बनिस्बत नीचे के ऊपर से ज़्यादा खुलासा थी और उन पर बादलों के टुकड़े छोटे छोटे शामियानों का मज़ा दे रहे थे। ये जगह ऐसी सुहावनी थी कि वर्षों रहने पर भी किसी की तबीयत ना घबराए, बल्कि खुशी मालूम हो। सुबह हो गई, सूरज निकल आया। तेज सिंह ने अहमद की गठरी खोली। उसका अय्यारी का बटुआ और खंजर जो कमर में बंधा था ले लिया और एक बेड़ी उसके पैर में डालने के बाद होशियार किया। जब अहमद होश में आया, उसने अपने को इस दिलचस्प मैदान में देखा तो यकीन हो गया कि वो मर गया है और फरिश्ते उसको यहाँ ले आए हैं। लगा कलमा पढ़ने। तेज सिंह को उसके कलमा पढ़ने पर हँसी आई और बोले, मियाँ साहब, आप हमारे कैदी हैं, इधर देखिए। अहमद ने तेज सिंह की तरफ़ देखा। पहचानते ही जान सूख गई। समझ गया कि तब न मरे तो अब मरे। बीबी केतकी की सूरत आँखों के सामने गिर गई। खौफ ने उसका गला ऐसा दबाया कि एक हर्फ भी मुँह से न निकल सका। अहमद को उसी मैदान में चश्मे के किनारे छोड़ दोनों अय्यार बाहर निकल आए। तेज सिंह ने देवी सिंह से कहा, इस शेर की ज़ुबान जो तुमने बाहर खींच ली है, उसी के मुँह में डाल दो। देवी सिंह ने वैसा ही किया। ज़ुबान उसके मुँह में डालते ही ज़ोर से दरवाज़ा बंद हो गया और दोनों आदमी उसी पेचीदी राह से घर की तरफ़ रवाना हुए। पहल भर दिन चढ़ा होगा जब ये दोनों लौटकर वीरेंद्र सिंह के पास पहुँचे। वीरेंद्र सिंह ने पूछा, अहमद को कहाँ कैद करने ले गए थे जो इतनी देर लग गई? तेज सिंह ने जवाब दिया, एक पहाड़ी खो में कैद कराया हूँ। आज आपको भी वो जगह दिखाऊँगा। पर मेरी राय है कि देवी सिंह थोड़े दिन वेश बदल कर विजयगढ़ में रहे। ऐसा करने से मुझको बड़ी मदद मिलेगी। इसके बाद वो सब बातें वीरेंद्र सिंह को कह सुनाई, जो खौ में देवी सिंह को समझाई थी, और जो कुछ राय ठहरी थी वो भी कहा, जिसे वीरेंद्र सिंह ने बहुत पसंद किया। स्नान पूजा और मामूली कामों से फुर्सत पा दोनों आदमी देवी सिंह को साथ लिए राज दरबार में गए। देवी सिंह ने छुट्टी के लिए अर्ज़ किया। राजा देवी सिंह को बहुत चाहते थे, छुट्टी देना मंजूर न था। कहने लगे, हम तुम्हारी दवा यहाँ ही कराएँगे। आखिर वीरेंद्र सिंह और तेज सिंह की सिफारिश से छुट्टी मिली। दरबार दरखास्त होने पर वीरेंद्र सिंह राजा के साथ महल में चले गए और तेज सिंह अपने पिता जीत सिंह के साथ घर गए। देवी सिंह को भी साथ लाए और सफ़र की तैयारी कर उसी समय उसको रवाना कर दिया। जाती दफ़ा उन्होंने और भी बातें समझाई थी। दूसरे दिन तेज सिंह अपने साथ वीरेंद्र सिंह को उस घाटी में ले गए जहाँ अहमद को कैद किया था।
कुमार उस जगह को देखकर बहुत ही खुश हुए और बोले, भाई, इस जगह को देखकर तो मेरे दिल में बहुत सी बातें पैदा होती है। तेज सिंह ने कहा, पहले पहल इस जगह को देखकर मैं तो आपसे भी ज़्यादा हैरान हुआ था, मगर गुरुजी ने बहुत कुछ हाल वहाँ का समझाकर मेरी दिल जमाई कर दी थी, जो मैं किसी दूसरे दिन आपको कहूँगा। वीरेंद्र सिंह इस बात को सुनकर और भी हैरान हुए और इस घाटी की कैफियत जानने के लिए जिद करने लगे। आखिर तेज सिंह ने वहाँ का हाल जो कुछ अपने गुरु से सुना था, कहा, जिसे सुनकर वीरेंद्र सिंह बहुत प्रसन्न हुए। तेज सिंह ने वीरेंद्र सिंह से कहा, वो इतने खुश क्यों हुए? और ये घाटी कैसी थी, ये सब हाल किसी दूसरे मौके पर बयान किया जाएगा। वो दोनों वहाँ से रवाना होकर अपने महल गए। कुमार ने कहा, भाई, अब तो मेरा हौसला बहुत बढ़ गया है। जी में आता है कि जय सिंह से लड़ जाऊँ। तेज सिंह ने कहा, आपका हौसला ठीक है, मगर जल्दी करने से Chandrakanta की जान का खौफ है। आप इतना घबराते क्यों हो? देखिए तो क्या होता है। कल मैं फिर जाऊँगा और मालूम करूँगा कि अहमद के पकड़े जाने से दुश्मनों की क्या कैफियत हुई। वीरेंद्र सिंह ने कहा, नहीं, इस बार मैं ज़रूर चलूँगा। इस तरह एकदम डरपोक होकर बैठे रहना मर्दों का काम नहीं। तेज सिंह ने कहा अच्छा आप भी चलिए, हर्ज क्या है? मगर एक काम होना ज़रूरी है, वो ये है कि महाराज से पाँच चार रोज के लिए शिकार की छुट्टी लीजिए और अपनी सरहद पर डेरा डाल दीजिए। वहाँ से कुल ढाई सौ कोस Chandrakanta का महल रह जाएगा, तब हर तरह का सुविधा होगा। इस बात को वीरेंद्र सिंह ने भी पसंद किया और आखिर यही राय पक्की ठहरी। कुछ दिन बाद वीरेंद्र सिंह ने अपने पिता सुरेंद्र सिंह से शिकार के लिए आठ दिन की छुट्टी ले ली और थोड़े से अपने दिली आदमियों को, जो खास उन्हीं के खिदमती थे और उनको जान से ज़्यादा चाहते थे, साथ ले रवाना हुए। थोड़ा सा दिन बाकी था तब नौगढ़ और विजयगढ़ के सिवाने पर इन लोगों का डेरा पड़ गया। रात भर वहाँ मुकाम रहा और ये राय ठहरी कि पहले तेज सिंह विजयगढ़ जाकर हाल चाल ले आए।